हलो फैंस, वेलकम टू ओर्नाइन अड़र फोर स्टडी बनिस्टे पर हैट फोर लर्निंग दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चैनल पर जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है उन्हेतर जास इच्छक भाईती पाईच्छा का जो ओरर है दोस्तों अब से कुछ ही घंटों बाद आप लोगों के सामने आने वाला है और जैसी दोस्तों ओर पब्लिश होगा आप लोगों को आपके अपने चैनल ओना इन अड़र फोर स्टडी चैनल के माध्यम से आपको बता दिया जाएगा लेकिन उससे पहले दोस्तों आप लोगों की जितने भी डाउट और सजेशन है दोस्तों वह मैंने आप लोगों के सामने डिसकस कर दिया साथ मैं दोस्तों एक और इंपोटेंट बात मैं आप सभी को बता दिना चाहता हूँ कि अब दोस्तों आप लोगों की बहुत सारे वीडियो जिसके अंदर मैंने 60, 60, 45 को लेकर डिसकसिन कर लिया था मैंने काफी कुछ आप लोगों को पहले भी बता दिया था जैसा कि दोस्तों आप सभी को बता जब बैस चल लए थी तो कोर्ट के अंदर जस्टिस आजय सिंग चोहान जी ने इस बात को कंसीडर किया था कि उन्होंने कहा था कि सगर सरकार चाहे तो नियमा वली में संशोध सब्सक्राइब करके 97 पर भरती प्रक्रिया को संपन करा सकती है तो ऐसा कुछ दोस्तों जस्तिस आजे सिंग चोहान ने कोर्ट में सब के सामने कहा था ठीक है तो अब बात कर लेते कि कि डिसीजन कितने पर आएगा क्योंकि इसमें काफी ज्यादा कहीं सोशल मीडिया पर ब बता देना चाहता हूं बीच में कुछ लोग पचास पच्पन भी बोलते हैं तो आप दोनों मेरी बात को समझ लीजी सरकार 1260 डिसाइड किया गया जो कि एक इलीगल कट अगर माना जाता है अगर प्रूफ हो गया कोट के अंदर अगर कोट जज़साब इस बात को मानते हैं तो आप लोग इस बात को स्टार बना करके लिख लीजिए कि 40, 45, 45, 50 दोनों की दोनों कट ओफ कोई नहीं आ सकती है क्योंकि सारी के सारी कट ओफ आफ्टर दर नोटिफिकेशन जो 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 नोटिफिकेशन के अंदर कोई भी कट ओफ अगर 60, 65 जो इलीगल माना जाता है तो उसके बाद सारे के सारे कट ओफ इलीगल माने जाएंगे तो आप लोग इस बात को बिल्कुल काट करके रख दीजे कि 40, 45 होगा कि 55 होगा कुछ नहीं होने वाला अगर 60, 62 इलीगल है तो कट ओफ जीरो होगा अब सबसे बड़ा सवाल है कि जीरो कट ओफ होगा तो सरकार ने कहीं बहुत बड़ी गलती कि कि कट ओफ जो डिसाइट पहले कर दिना चाहिए था बाद में किया अब बाद में कर दिया तो यह सबसे बड़ा प्रोल्म सवाल जो है सरकार के सामने कि अब क्या किया जाए तो तो तीन बातें काफी जाता है इंपोडेंट होंगी ज कि उसको अभमानने कर सकते हैं जो रद्द कर सकते हैं आप सिंपली बासा में समझ सकते हैं तो साथ ताईखव एगर कैंसल हो जाएगा चाहिए को इसको इन लोगों को बता देना चाहता हूं कि जैसा कि इस बात की एंदर यह इस बात को भी नोट डाउन किया जाएगा कि च लाग दसजाब नहीं किया जाएगा जब भी आएगा इन बात को नोट करके रखा जाएगा जब प्रावित नहीं किया जाएगा चाहिए वह नहीं कुछ लोग कहते हैं कि सबस्क्राइब नंबर बढ़ वाकर इसको कोई कुछ नहीं कर सकता सभी को किया सकता है कि नौटिफिकेशन हो सकता है बट दोस्तों दूसर इंपोटेंट पॉइंट यह कि चात्तों के बारे में सोच कर कि कुछ किया जाएगा ऐसी कोई डिसीजन नहीं आएगा जैसा कि दोस्तों तीसा पॉइंट मैंने आप सभी को यह भी बोला है कि सरकार ने को सजवाब दिया गया था कोट के द्वारा कि 97 पर संसोधन करके भरती को संपन करा सकते हैं क्या ऐसा कुछ डिसीजन देखने को मिल सकता है तो दोस्तों कहीं ने कहीं बात यहीं आ सकती है कि पच्छ जुए वह कटोब 65 एदि तो कह सकते हैं कि भरती पर आगे के लिए करणी की रुख जाएगी और वह जलसे जल संपन नहीं हो पाईगी तो उम्भी दोस्तों मैंने आप सभी को यहीं बता दिया कि 65 पच्पन अगर 65 एलीगल होता है तो 55 पचास ओ चाहे वह 45-40 या कुछ जो भी हो को सब का सब illegal माना जाएगा अकोर्डिंग टू दूस्टो नोटिफिकेशन तो चाहतों को प्रावित ना किया जैसे लगाई जा जाएंगे बागी दोस्तों मैं आप लोगों को एक बात बता देना चाहता हूं कि जो लोग जानना चाहते हैं कि सब्सक्राइब कि जजमेंट आजाएगा बाकि जैसा भी जजमेंट आएगा आप लोगों के सामने तो सब्सक्राइब हो जाएंगे जस्मेंट को डिलीवर करने को लेकर तो गाइस थैंक यू थैंक यू वर वाचिंग वीडियो